Aloo Ke papad खाने में सभी को बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मैं आज बिना मशीन से बहुत ही इजी तरीके से फटाफट से aloo ke papad बनाऊंगी। आप चाहें तो इन्हें फ्राई करें और आप चाहें तो इनको रोस्ट भी कर सकते हैं। आप इन चटपटे से aloo ke papad को बना करके साल भर स्टोर कर सकते हैं और जब आपका मन आए तब आप खा सकते हैं। हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। Brijwasi Vyanjan फ्रॉम मथुरा में आपका स्वागत है। मैं हूं सीमा पांडे।
आज मैं aloo ke papad की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। Aloo ke papad खाने में काफ़ी टेस्टी लगते हैं। आज मैं पापड़ बहुत ही इजी तरीके से बिना मशीन के बनाऊंगी और इसके लिए मैंने दो किलो आलू लिए हैं छोटे साइज़ के। आप चाहें तो इस तरीके से मीडियम साइज़ के भी ले सकते हैं। पापड़ को टेस्टी बनाने के लिए मैंने कुछ मसाले लिए हैं। मैंने ये नमक लिया एक चम्मच, आप टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है और एक ही चम्मच मैंने जीरा लिया है और आप चाहें तो दो पिंच हींग भी ले सकते हैं, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इन आलूओं को धो करके मैंने बॉईल कर लिया है। अब मैंने इन सभी आलूओं को बॉईल करके छील लिया है। अब हम इन सभी आलूओं को अच्छे से मैश करेंगे। आप चाहें तो इस तरीके से गिलास से भी कर सकते हैं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और यदि आपके पास इस तरीके का मैशर हो तो आप उससे भी कर सकते हैं। हमारा उद्देश्य केवल गुठलियाँ इसमें ना रहें, ये रहता है। और आप चाहें तो कद्दूकस से भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कद्दूकस से कर रही हूँ। देखिए इस तरीके से काफ़ी अच्छे से मैश हो जाती हैं और काफ़ी स्मूथ हो जाती हैं। इस तरीके से मैंने सारे आलूओं को कद्दूकस से एकदम से स्मूथली पीस लिया है। अब मैं इसमें मसालों को मिला लेती हूँ। नमक, मिर्च और जीरा तीनों को मिला लेती हूँ। और यदि आपको हींग का फ्लेवर पसंद हो तो आप हींग भी मिला सकते हैं। आलू के पापड़ों को आप चाहें तो तेल में फ्राई कर सकते हैं और आप चाहें तो रोस्ट भी कर सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आपको पापड़ बनाने का मेथड अच्छा लगे तो प्लीज़ औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। इस तरीके से मैंने पापड़ का डो तैयार कर लिया है। अब हम पापड़ बनाना स्टार्ट करते हैं। पापड़ों को सुखाने के लिए मैंने एक प्लास्टिक सीट ली है और ये ऑयल है। हम थोड़ा सा ऑयल प्लास्टिक सीट पर लगाएंगे जिससे हमारे पापड़ आसानी से पलट जाएं। अब मैं थोड़ा सा डो लेती हूँ और हाथ को चिकना कर लेती हूँ और इस पर इस तरीके से हम जैसे रोटी पराठे बनाते हैं उसी तरीके से हम लोई बनाएंगे। और इसको आप चाहें तो बड़ा छोटा बना सकते हैं पापड़ के अनुसार। और इस तरीके से लेकर के हम प्लास्टिक सीट पर रख देंगे। और मैंने एक छोटी प्लास्टिक और ली है और उसको भी मैंने ग्रीस कर लिया है और इस तरीके से इसके ऊपर रख देंगे। और थाली या कोई प्लेट आप ले सकते हैं, उससे दबा करके हम पापड़ तैयार करेंगे। यदि आपको पापड़ थोड़ा छोटा लगे तो आप उसको एक बार और दबा सकते हैं। इस तरीके से मैं सारे पापड़ बना लूँगी।
मैं अभी आपको एक पापड़ और बना के दिखाती हूँ। इस तरीके से हम लोई बनाएंगे और इस लोई को और इस सीट पर रख देंगे और इस सीट के ऊपर हम दूसरी सीट रखेंगे प्लास्टिक और इस तरीके से दबा देंगे। इस तरीके से बिना मशीन के फटाफट से हमारे पापड़ बन करके तैयार हो जाते हैं। इस तरीके से बने हुए पापड़ों को आप एक दो साल तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। देखिए काफ़ी आसान है और इस तरीके से मैंने सभी पापड़ों को बना लिया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं। मैंने कुछ छोटे बनाए हैं और कुछ को बड़ा बनाया है। इस तरीके से हमारे पापड़ सारे बन करके तैयार हो गए। और जब हमारे पापड़ ऊपर से सूख जाएं, यानी धूप अच्छी निकल रही हो, तो ये चार पाँच घंटे में ऊपर से सूख जाते हैं और तो हम इनको पलट देंगे। अब करीब चार पाँच घंटे हो गए हैं और हमारे पापड़ ऊपर से कुछ सूख गए हैं। मैं इनको पलट देती हूँ। इस तरीके से मैंने सभी पापड़ों को पलट दिया है। और मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। जब हमारे पापड़ दोनों साइड से थोड़े-थोड़े सूख जाएं तो हम इनको इकट्ठा एक के ऊपर एक इस तरीके से कर देंगे और कोई भी भारी चीज़ इसके ऊपर रख देंगे इस तरीके से। उससे क्या होगा कि हमारे पापड़ टेढ़े मेढ़े नहीं होंगे, कम स्पेस में ज़्यादा पापड़ आ जाएंगे और कंटेनर वगैरह में रखने में काफ़ी सहूलियत हो जाती है। इस तरीके से हम इकट्ठा करके रख देंगे और दूसरे दिन हम इसी तरीके से फैला देंगे। आप चाहें तो इन्हें पंखे में सुखा सकते हैं। तैयार हो गए हैं और इन्हें धूप में करीब दो तीन दिन लगे हैं और हो सकता है पंखे में इनको थोड़ा बहुत ज़्यादा समय लगे। धूप पर डिपेंड करता है, यदि धूप हल्की निकल रही हो तो हो सकता है थोड़ा बहुत ज़्यादा समय लगे। तो इस तरीके से देखिए हमारे पापड़ कितने अच्छे बने हैं और सूख करके तैयार हैं। मैं आपको अभी फ्राई करके और रोस्ट करके दोनों तरीके से दिखाती हूँ। अब मैंने गैस पर तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और हमारा तेल भी गर्म हो गया, भाप आ रही है। अब हम फ्राई करना शुरू करते हैं। हमें ध्यान रखना है पापड़ों को फ्राई करते समय मीडियम हाई फ्लेम रहना चाहिए, तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, तभी हमारे पापड़ अच्छे से कर तैयार होंगे। देखिए हमारा कितना बढ़िया पापड़ सिका है और कितना बड़ा बना है। आप इस तरीके से सभी पापड़ों को फ्राई कर सकते हैं। अब मैं इस पापड़ को निकाल लेती हूँ और दूसरा पापड़ फ्राई करके दिखाती हूँ आपको। आप इन पापड़ों को कभी भी फ्राई करके खा सकते हैं, ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगते हैं। अगर आपको मेरा पापड़ बनाने का मेथड अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। इस तरीके से देखिए हमारा पापड़ बन करके तैयार हो गया है सिक करके। आप इसी तरीके से सभी पापड़ों को सेक सकते हैं। अब मैं आपको रोस्ट करके दिखाती हूँ। रोस्ट करते समय पापड़ को थोड़ा सा फ्लेम से ऊपर रखें और उस पर फटाफट फटाफट पलट करके आप सेक सकते हैं। आप चाहें तो ओवन में भी सेक सकते हैं। देखिए पापड़ सेक करके तैयार हो गया है और देखिए काफ़ी अच्छे। और आप चाहें तो गैस पर तवे पर भी सेक सकते हैं। पापड़ को आप रोस्ट भी कर सकते हैं, फ्राई भी कर सकते हैं और किसी भी तरीके से आप रोस्ट कर सकते हैं। बिना ऑयल के आप आराम से खा सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमारे पापड़ सेक करके तैयार हैं दोनों तरीके के।
देखिए इस तरीके से हमारा रोस्ट पापड़ बनकर के तैयार हो गया है। और देखिए ये मेरे फ्राई किए हुए पापड़ हैं और ये रोस्ट किए हुए हैं। इस तरीके से आप दोनों तरीके के पापड़ बना सकते हैं, काफ़ी अच्छे बने हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ औरों के साथ शेयर कीजिए। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।